हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल के स्पाइसे किचन तो आज में लेकर आई हूं ब्रत के लिए बनने वाली एक मिनिट में ही खीर जी हां ये खीर एक मिनिट में बनके रेडी होगी और फ्रेशिंग स्ट्रोवेरी सागो मिल्क शेक जो हमारे सेहत को बहुत और एनरजी भरपूर रहती है इसको लेने से तो मैंने एक ग्लास दूद में जो बॉयल आ जाता है तो एक टेवल स्पून सागो डाल दिया है सोक करा हुआ सागो दाना अब इसको दो तिन मिट के लिए कुक कर लिया है और ठंडा होने के लिए रख दिया है एक मिक्सी का ज अब ठंडा दूद डालके इसको ग्राइंड कर लिजिए तो बॉलती है हेल्दी हमारा स्ट्रोवरी मिल्कशेक बनके रेडी होगा एक ग्लास पीने से पूरे दिन आपको भूगने लगेगी तो यहां पर देखिए यह ठंडा हो गया है हमारा सागो खील अब हम लेगे ग्लास तो एक ग्लास में मैंने डाला है रुवजा अगर आप ब्रत में रुवजा नहीं लेते हैं तो इसकिप कर दिजेगा और दूसरे में मैंने ऐसी प्लेन रखा है तो हम चागो एड़ कर देंगे दोनों ग्लासेस में अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से आइल और इस्टोवेरी अपना जो मिलकशेक बनाया था वो एट कर दीजे अब इस्टोवेरी के कुछ पीसेज भी एट कर दीजें तो दोनों ग्लासेज में डाल दीजे आप और कोई फ्रूट भी डाल सकते हैं इसमें तो ये गर्मों में बहुत ही रिफ्रेशिंग देता है हमें और ब्रत में भी आगर आप इसको लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा एनर्जी रहती है पूरे दिन तो थोड़े से ड्राइफ लूट डाल दीए हैं अब देखी रेडी हो गया है हमारा इस्टोवेरी मिल्कशेक तो बहुत ही टेस्टी है ये अब हम बनाएंगे एक मिड़ में बनने वाली चोया की खीर तो यहां एक दो गलास जितना भी आप लेते हैं जितनी कौंटिटी खीर की रखते हैं उतना दूद ले लीजे और जब दूद में अच्छा सा बॉयल आ जाए गरम हो जाए तब हम उसमें एट कर देंगे ये बुना हुआ चोया और बस गैस की फ्लेम को आफ कर दीजे इसी समय आप शुगर अड़ कर दीजे और लाइची पारडर या ड्राइफ ओड जो भी खाना चाते हैं वह अड़ कर दीजे अब इसको ठंडा घाना या गरम खाना या आपकी मर्जी मार्जी है अगर गरम खाना है तो रेडी हो गया है हमारा ये और ठंडा खाना है तो आप फ्रिजर में रख दीजे तो बहुत ही टेस्टी हमारा ये चोया की हीर बन के रेडी हो गई है ड्राइफूर से गार्णिश कर दीजे एक मिनट भी नहीं लगा है इस हीर को बनने के लिए तो हमारी दोनूर ऐसी भी ब्रत वाली है जिसको आप गरमें पे भी इंज्वाइ कर सकते हैं फ्रिज में रख दीजे ठंडा ठंडा बहुत ही अच्छा लगते हैं ये हमारा ड्रिंक भी और खीर भी तो बहुत ही आदी टेस्ट्री हमारी खीर बनके तयार हो गई है अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा थैंक्स पार वाचिंग बाई